हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे इस चैनल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, वर्तमान समय में टेस्ट ट्यूब बेबी उन कपल के लिए किसी वरदान से कम नहीं है जो संतान सुख से वंचित है, क्योंकि उन्हें इस technique के द्वारा संतान सुख मिल सकता है। पर दोस्तों, आज भी बहुत सारे लोगों को इस आधुनिक technique के बारे में पता नहीं है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम ivf यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या टेस्ट ट्यूब बेबी के बारे में जानेंगे। दोस्तों, नेचुरल प्रेगनेंसी में मेल का स्पर्म फीमेल के एग में एंटर करता है और उसे फर्टिलाइज करता है। उसके बाद वो फर्टिलाइज्ड एग खुद को यूटेरस के वॉल से इम्प्लांट करता है और धीरे धीरे एक बच्चे में विकसित होना प्रारंभ कर देता है। हालांकि अगर किसी कारणवश नेचुरल प्रेगनेंसी संभव नहीं हो पाता, तब इस सिचुएशन में बच्चा पैदा करने के लिए एक आर्टिफिशियल मेथड का सहारा लिया जाता है, जिसे टेस्ट ट्यूब बेबी कहते हैं। टेस्ट ट्यूब बेबी और ivf दोनों एक ही हैं और इसमें किसी भी प्रकार की असमानताएं नहीं है, केवल इनका नाम अलग-अलग है। टेस्ट ट्यूब बेबी की technique एक ऐसी modern technique है जिसके द्वारा फीमेल के ओवरी से एक को अलग करके उसे मेल के स्पर्म्स के साथ मॉडर्न लैब में फर्टिलाइज किया जाता है। इसके बाद जैसे ही एम्ब्रायो तैयार हो जाता है तो उस एम्ब्रायो को अगेन फीमेल के यूटेरस में ट्रांसफर कर देते हैं। दोस्तों, टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोसेस की खोज 1978 में की गई थी और इस खोज के लिए डॉक्टर रॉबर्ट एडवर्ड को नोबेल प्राइज भी दिया गया था। यह मेथड अब तक कामयाब रही है और दुनिया भर में लोग इस मेथड से बच्चा पैदा करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ivf की जरूरत किन लोगों को होती है। दोस्तों, ivf मुख्यतः उन लोगों को सजेस्ट की जाती है जिन लोगों में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है। इसके अलावा फीमेल में ओव्यूलेशन की प्रॉब्लम हो या यूटेरस में कोई समस्या हो या फिर मेल पार्टनर के स्पर्म्स का बैड शेप या स्पर्म्स के नंबर का कम हो जाने से मेल में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम में भी इस technique को सजेस्ट किया जाता है। दोस्तों, आइए अब ivf process को समझ लेते हैं। टेस्ट ट्यूब बेबी technique से बच्चा पैदा करने के लिए इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का प्रयोग किया जाता है। इस प्रोसेस में मेल स्पर्म्स को फीमेल के एग में प्रिस्क्राइब प्रोसीजर यानी निर्धारित प्रक्रिया से प्रवेश कराया जाता है। यह करीब एक महीने की प्रक्रिया होती है। ज़्यादातर जगहों पर स्पर्म्स को एग में प्रवेश कराने का एक ही तरीका अपनाया जाता है, लेकिन कुछ क्लिनिक में डॉक्टर डिफरेंट तरीके भी अपनाते हैं। दोस्तों, हम आपको टेस्ट ट्यूब बेबी के स्टैंडर्ड तरीके के बारे में बताएंगे। टेस्ट ट्यूब बेबी की प्रोसेस के पहले स्टेप में फीमेल को शरीर में इंजेक्शन के माध्यम से कुछ दवाएं देकर उनके पीरियड्स को रोका जाता है। इन दवाओं को करीब दो हफ्तों तक दिया जाता है। परिणाम स्वरूप पीरियड नेचुरल रूप से रुक जाता है। टेस्ट ट्यूब बेबी के दूसरे स्टेप में फीमेल को अलग-अलग तरह की फर्टिलिटी दवाएं दी जाती है। इन दवाओं में फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन या एफएसएच मौजूद होता है, जो महिला के शरीर में एग को अधिक मात्रा में उत्पन्न करता है, जिसे सुपर ओव्यूलेशन कहा जाता है। दवा लेने के बाद धीरे-धीरे फीमेल के शरीर में एग्स की संख्या बढ़ने लगती है। इसके बाद वजाइना का अल्ट्रासाउंड करके अंदर की स्थिति की जांच की जाती है। सफिशिएंट एग बनने के बाद इन एग्स को उस स्थान से निकाल दिया जाता है। एग्स को निकालने के लिए एक सर्जिकल मेथड का यूज किया जाता है, जिसे फॉलिकुलर एस्पिरेशन कहा जाता है। टेस्ट ट्यूब बेबी की इस विधि में एग को वेजाइना के माध्यम से ओवरी से निकाल लिया जाता है। इसके लिए वेजाइना में एक पतली सुई प्रवेश कराई जाती है। यह सुई ओवरी में वेजाइना के माध्यम से एंटर होती है और सक्शन प्रोसेस के द्वारा अंडों को बाहर खींच लाती है।
एक्सपर्ट्स का मानना है कि लगभग 15 eggs test tube baby process की सक्सेस के लिए बहुत अच्छे होते हैं और इससे बच्चे के जन्म की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। टेस्ट ट्यूब बेबी की प्रोसेस के चौथे स्टेप में फीमेल के ओवेरी से निकाले गए एग्स को मेल के स्पर्म्स के साथ रखा जाता है। इस प्रोसेस को एक कंट्रोल टेम्परेचर वाले चेम्बर्स में किया जाता है। इस चैम्बर में मेल के स्पर्म्स को एग के एकदम समीप रखा जाता है। इसके बाद डॉक्टर कुछ घंटों तक का इंतजार करते हैं और मेल का स्पर्म फीमेल के एग में अपने आप एंटर करने लगता है। कभी-कभी डॉक्टर समय बचाने के लिए इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन विधि का भी प्रयोग करते हैं। इस प्रोसेस में सिंगल स्पर्म्स को एग्स में सीधे इंजेक्ट कर दिया जाता है, लेकिन यह काफी महंगी प्रोसेस है। स्पर्म और एग के मिलने के बाद एम्ब्रायो बनना शुरू हो जाता है। टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोसेस के पांचवें और अंतिम स्टेप में एम्ब्रायो को सुई के माध्यम से यूटेरस में डाला जाता है। ज्यादातर मामलों में एक से अधिक एम्ब्रायो को यूटेरस में प्रवेश कराया जाता है। ज्यादा एम्ब्रायो प्रवेश कराने से सक्सेस रेट बढ़ जाती है और बच्चा स्वस्थ पैदा होता है। इस प्रोसेस को पूरी करने के बाद एक पतले ट्यूब को वेजाइना के माध्यम से वोम में प्रवेश कराया जाता है। इस पतले ट्यूब में एम्ब्रायो होता है जो वोम में डाल दिया जाता है। यह एम्ब्रायो फीमेल के यूटेरस की दीवार से चिपक जाता है। इसके बाद प्रेगनेंसी पीरियड का समय पूरा होने पर एक हेल्दी बच्चे का जन्म होता है। टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोसेस से बच्चा पैदा करने में यह विधि बहुत ही कामयाब रही है। 35 वर्ष से कम उम्र की फीमेल्स में टेस्ट ट्यूब बेबी के थ्रू आसानी से बच्चा पैदा किया जा सकता है। 38 से 40 इयर्स की फीमेल्स में इस विधि से बच्चा पैदा करने की संभावना घटती जाती है। एक रिसर्च के अनुसार यह फीमेल के हेल्थ पर भी निर्भर करता है कि टेस्ट ट्यूब बेबी से बच्चा पैदा करने में उसका शरीर सक्षम है या नहीं। दोस्तों, ivf treatment की कीमत अलग-अलग हॉस्पिटल या फिर क्लिनिक में अलग-अलग होती है, क्योंकि हर हॉस्पिटल और क्लिनिक में अलग-अलग फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती है। इसलिए इस ivf treatment में फैसिलिटी का भी खर्चा जुड़ जाता है। यदि कोई कपल्स ivf treatment लेना चाहता है तो इसकी एवरेज कॉस्ट 1 लाख से लगभग 1.5 लाख के बीच होती है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो के माध्यम से ivf technique के बारे में सटीक जानकारी मिली होगी और आपको यह जानकारी समझ में भी आ गई होगी। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी या क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।